नमस्कार साथियों, मैं Seema Gupta आज आप सभी के बीच अत्यंत ही महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने वाली हूँ और वह विषय है कि समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की नियुक्ति कहाँ होगी। आप सभी द्वारा लगातार ये पूछा जा रहा है कि क्या हमारी नियुक्ति लखनऊ में होगी या इलाहाबाद में होगी, या हमारी जो नियुक्ति यदि लोक सेवा आयोग में होती है तो क्या हमारी नियुक्ति अन्य कहीं पर हो सकती है, या हमारी नियुक्ति यदि सचिवालय में होती है तो क्या हमारी जो स्थानांतरण वगैरह ट्रांसफ़र है तो क्या लोक सेवा आयोग में हो सकती है या अन्य किसी जगह पर। उसके संबंध में आज मैं आप सभी के बीच तमाम महत्वपूर्ण जानकारियाँ देने वाली हूँ। तो आइए जानते हैं कि समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की नियुक्ति कहाँ पर होगी। सर्वप्रथम साथियों, आप सभी को अवगत कराना है कि आप सभी द्वारा प्राप्त अंकों के आधार पर यह निर्धारित किया जाता है कि आपकी नियुक्ति, आपकी तैनाती कहाँ पर होगी, आप किस पद के लिए और कहाँ के लिए चयनित होंगे। साथियों, यदि आप लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा में सफलता प्राप्त करते हैं और आप अधिकतम अंक प्राप्त करते हैं, तब आप प्रदेश की सर्वोच्च संस्था उत्तर प्रदेश सचिवालय में समीक्षा अधिकारी बनते हैं। और उसके बाद जैसे जैसे आप सभी का नंबर कम होते जाता है, वैसे वैसे साथियों अन्य जगह पर आप सभी की नियुक्ति की जाती है, जैसे लोक सेवा आयोग, राजस्व परिषद, निर्वाचन आयोग आदि अन्य जगह पर। और इस आधार पर तय होता है अंकों के आधार पर कि आपकी नियुक्ति कहाँ होगी। साथियों, मान लीजिए कि आप सर्वाधिक नंबर लाए और आप उत्तर प्रदेश सचिवालय में समीक्षा अधिकारी बने हैं, ठीक, और अब आप सोच रहे हैं कि आप लखनऊ में की जगह पर कहीं अन्य जगह काम करते हैं, क्योंकि आपकी कुछ ऐसी विशेष परिस्थितियाँ हैं जिसके कारण आपको ये महसूस हो रहा है। और बहुत बार ऐसा हुआ भी है जिसके कारण जब विशेष परिस्थितियाँ होती हैं तो उत्तर प्रदेश सचिवालय के कई हमारे समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी आदि बाहर भी गए हुए हैं इन सब परिस्थितियों में। तो इस प्रकार से साथियों, यदि आप अधिकतम अंक प्राप्त करेंगे तो आप उत्तर प्रदेश सचिवालय में समीक्षा अधिकारी बनते हैं और उससे कम नंबर पाते हैं तो अन्य जगह पर आप सभी की नियुक्ति होती है। दूसरी चीज़ आप सभी को बताना है कि यदि आप लोक सेवा आयोग के समीक्षा अधिकारी बनते हैं तो साथियों पूरी संभावना होती है कि आप इलाहाबाद और लखनऊ दोनों जगह कहीं पर भी आप समीक्षा अधिकारी पर तैनात हो सकते हैं। और साथियों, जैसा कि राजस्व परिषद में भी है कि जहाँ जहाँ जिसकी संस्था है वहाँ पर तैनाती होती है। इस प्रकार साथियों आप सभी के अंकों के आधार पर यह निर्धारण किया जाता है कि आपकी तैनाती कहाँ पर होगी। साथियों, आप सभी को यह भी अवगत कराना है कि आप सभी द्वारा बार-बार यह पूछा जा रहा है कि क्या उत्तर प्रदेश सचिवालय में अंकों के आधार पर विभागों में तैनात किया जाता है या कोई अन्य आधार पर। तो साथियों, मैं आप सभी को यही अवगत कराना चाहती हूँ कि जैसे जैसे यहाँ पर विभागों में पद रिक्त होते हैं, उसी के क्रम में समीक्षा अधिकारियों के स्थानांतरण किया जाता है। जहां आवश्यकता ज़्यादा होती है वहां पर समीक्षा अधिकारियों को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो साथियों, अंकों के आधार पर नहीं निर्धारण होता है, बल्कि पद रिक्तियाँ और डिमांड और शासन के हित के दृष्टिगत ट्रांसफ़र नीति का पालन किया जाता है। तो इस प्रकार से साथियों, आप सभी की नियुक्ति, आप सभी के उज्जवल भविष्य का जो क्रम होता है वह आप सभी के अंकों के आधार पर सुनिश्चयन होता है। साथियों, बार बार मैं आप सभी को अवगत कराती हूँ कि कृपया आप सभी अवश्य ही फुल फोकस के क्रम में अपनी तैयारी करिए। आप ये ना सोचिए कि आप समीक्षा अधिकारी पद पर चयनित नहीं हो सकते, आप सहायक समीक्षा अधिकारी की ही तैयारी करेंगे, क्योंकि साथियों जब आप पूर्ण मनोयोग के साथ अपनी परीक्षा की तैयारी करेंगे तो आप अवश्य ही न सिर्फ सहायक समीक्षा अधिकारी बनने के लिए काबिलियत रखते हैं, बल्कि समीक्षा अधिकारी भी बनेंगे। और आप में से ही जो हमारे तमाम युवा हैं जो कि ओ लेवल से संबंधित योग्यता भी रखते हैं, टाइपिंग से संबंधित योग्यता भी रखते हैं, वो भी समीक्षा अधिकारी परीक्षा पास करते हैं। तो आप अवश्य ही ये कदापि न सोचिए कि नहीं, आप बस सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा की ही तैयारी करेंगे। आप अवश्य ही साथियों अपने परिश्रम को और भी दुगनी रफ्तार से आगे बढ़ाइए और अवश्य ही आप समीक्षा अधिकारी बनेंगे। यदि आप ये चाहते हैं कि आप की नियुक्ति सचिवालय में हो तो निश्चित रूप से आप सभी को परिश्रम करना ही होगा। तो साथियों, आज मेरे द्वारा इस संक्षिप्त जानकारी के माध्यम से बताया गया कि यदि आप ज़्यादा अंक पाएंगे तो आप उत्तर प्रदेश सचिवालय के समीक्षा अधिकारी बनेंगे, यदि उससे थोड़ा सा कम पाएंगे तो फिर आप लोक सेवा आयोग के समीक्षा अधिकारी बनेंगे, उससे थोड़ा सा कम पाएंगे तो फिर आप राजस्व परिषद के बनेंगे। और दूसरी जो निर्धारण की प्रक्रिया यह होती है कि आप स्वयं द्वारा निर्धारित करते हैं कि आपकी, तो क्योंकि जब प्रारंभिक परीक्षा जब आप पास कर लेते हैं तो मुख्य परीक्षा में आप सभी के लिए चयन के लिए दिया जाता है कि यदि आप अधिकतम आपकी प्रथम प्राथमिकता क्या है, द्वितीय प्राथमिकता क्या है, तृतीय प्राथमिकता क्या है, तो प्राथमिकता के क्रम में भी साथियों आप सभी की तैनाती होती है। मान लीजिए आप बहुत ही अधिक अंक पाए हैं और आप प्रथम प्राथमिकता अपना राजस्व परिषद दे दिए हैं या लोक सेवा आयोग, तो निश्चित रूप से आप सभी की प्रथम प्राथमिकता के क्रम में आप सभी की नियुक्ति लोक सेवा आयोग अथवा राजस्व परिषद में होगी। तो इस प्रकार से साथियों आप सभी की नियुक्ति का निर्धारण किया जाता है। साथियों, मुझे पूरा भरोसा है आप सभी के उज्जवल भविष्य को लेकर कि आप अवश्य ही अपने उज्जवल भविष्य के प्रति पूर्ण समर्पित भाव से अपनी तैयारी करेंगे। इसी आशा विश्वास के साथ साथियों मैं Seema Gupta आज विदा लेती हूँ कि निश्चित रूप से आप अपने लक्ष्य, अपने उद्देश्य, अपने सपने को जरूर आप साकार करेंगे। नमस्कार।